इस गूड आप्टरनूम कैसे हैं आप सभी लोग आई होब आप सभी अच्छे हूंगे और मैं भी अच्छे हूं तो फ्रेंज स्वागे थे आपका मेरे यूटुब चैनल पर अभी सड़े बारा थाइम सड़े बारा हुए हैं और मैं कहां जा रही हूं वह मैं आप लोगों क एक छूटा समेह मानाने वाला है कौन भी मानाने वाला है तो चलिए फिर मैं आप लोग को न दिखाती हूं अभी मैं रोड में नहीं पहुंची जब पहुंचाओंगी तो आप लोग साथ शेयर करूंगी तो बने रहे ये वीडियो में जो न्यू है मेरे चैनल में प्लीज सब्सक्राइब करना वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना तो चलिए फिर सो फ्रेंस यहां पर ना मैं रोड में पहुंच गया हूं तो मैं आप लोगों को दिखा रही हूं थोड़ा सा थे शूट किया है मैंने और यह दिखी फ्रेंस यहां पर गाड़ी आ मैं देखी ना कितना चोटा सा है कितना प्यारा है और यह नब बहुती मतलब यह हो गया था तो चल भी नहीं रहा था तो मैंने ना इसको गोद में ही लाया नीचे तो यह दिखी यह हमारी टॉफी आशे है अन्शू के पास दो रात को थिये और आज इसने उसने इदर फेजा है गारी में उसकी जाय है तो अब यह मेरे पवास रहने वाला मेरिशा तो मैंने इसको नहीं पर पर घर में पानी दिया था पड़ इसने प्याननी पानी तो सची में बहुत दूप थी और इसने पानी भी नहीं पिया फिर मैंने इसको दूद दिया और यह ना अच्छे से दूद पीने लग गया तो देखो कितनी अच्छे से दूद पी रही है सोरी मैं बार बार आप लोगं को बता रही हूं कि पी रहा है बड़ यह पी रहा है यह पी रही है आप लोगं को पाता लगया होगा कि यह बेभी कि इसी है झाहिए तोड़ा सा धुझ इसने पिया बाकि इसने रहने लिगा इतना कर भी दोड़ा है जादा दूझ इसने तो बाकि इसने इसी में कटोरे में रहने दिया तो मुझे ना बहुत अच्छा लगा मेरे साथ के लिए अब मतलब दूसरा आ गया बट ऐसे भी होता है जब इदर जाना होता है थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी बट फिर भी कोई बात नहीं तो यह रात को मैंने इसको दूद दिया था तो इसने खेल रही थी तो फ्रेंस यह था मेरा आज का यह वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और जो न्यू है मेरे चैनल में प्लीज सब्सक्राइब करके ही जाना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके ही जाना तो फ्र thank you and bye bye